जय हिंद दोस्तों, आइए आज हम पढ़ते हैं जनगणना, जो सभी एग्जाम के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है। पेट में तो आएगा ही, बाकी अग्निवीर जैसे एग्जामों में वो मोस्ट इम्पोर्टेंट है। जनगणना 2011 की चर्चा करेंगे हम, लेकिन सबसे पहले जनगणना का इतिहास देख लेते हैं। जनगणना का इतिहास क्या-क्या है, तो सबसे पहले बात करें जनगणना शब्द कहाँ से आया, तो आप जानते होंगे अर्थशास्त्र एक किताब लिखे थे चाणक्य ने, उसमें जनगणना शब्द का बात किया था, अर्थशास्त्र कौटिल्य ने लिखा था। और बात कर लेते हैं, एक किताब और है आईने अकबरी, उसमें भी जनगणना शब्द का उल्लेख अकबरी, इसमें भी उल्लेख है, जनगणना शब्द के बारे में कहा गया है। मौर्य काल में पहली बार जनगणना हुई थी। और आईने अकबरी के लेखक कौन है ये आप कमेंट करके बता दीजिएगा, ठीक है। आइए और आगे बात करें, चलिए अपने लैंग्वेज में आते हैं, भोजपुरी सबसे अच्छा अपना मदर टंग। आइए बात करते हैं, सबसे पहले देखा हो का है तो जनगणना के बारे में बात करें कि सबसे पहली बात अगर आपसे बात किया जाए कि जनगणना विभाग, जनगणना का उल्लेख संविधान में कहाँ है, तो जनगणना का जो उल्लेख है ये संविधान में कहाँ है, तो याद रखिएगा अनुच्छेद 246 में है। इसमें ये कहा गया कि जनगणना जो है ये केंद्र सरकार करवाएगी। कौन करवाएगी? यूनियन गवर्नमेंट करवाएगी। कौन? केंद्र सरकार हो, केंद्र सरकार करवाएगी। बात समझ में आया? ये बातें आपको याद रखनी है। और बात करें कि सबसे पहली बार जनगणना कहाँ पे हुई थी, तो स्वीडन में हुई थी। कहाँ भइला लो? स्वीडन में भइल रहा, सत्रह सौ उनचास ईस्वी में भइल रहा स्वीडन में। स्वीडन के नाम होते दुई क्वेश्चन दिमाग में बैठे के चाहिए। का एक ठी लोकपाल वाला कहाँ से आया? यहीं से। और एक ठी हो एसिड रेन सबसे पहले, अम्लीय वर्षा कहाँ सबसे पहले भइल रहा? यहीं भइल रहा। और अगर बात करें हम तो और पॉइंट की एग्जाम में क्या आ सकता है जो एग्जाम अभी, हाँ देखिएगा, जनगणना एक्ट कब आया? जनगणना एक्ट कब आया था? 1948 में जनगणना एक्ट आया। और जनगणना विभाग कब बना ये पूछ ले तो आप बताइएगा 1961 में जनगणना विभाग बना। इतनी बातें आपको यहाँ से याद रखना है। अगर आपसे बात करें भारत में प्रथम बार जनगणना भारत में कब हुआ, तो याद रखिएगा 1872 में लॉर्ड मेयो के शासनकाल में प्रथम बार क्या हुआ? जनगणना हुआ। लेकिन अगर पूछे प्रथम नि-, नियमित जनगणना, नियमित जनगणना कब हुई थी, तो याद रखिएगा 1881 में लॉर्ड रिपन के शासनकाल में, लॉर्ड रिपन के शासनकाल में ये व्यवस्थित जनगणना है, लगातार दस दस साल दस दस साल पे होता है। अगर पूछे जो 2011 की जनगणना है ये किस नंबर की है? 15वीं जनगणना है। आज़ादी स्वतंत्रता के बाद कौन सी जनगणना है, तो ये 7वीं जनगणना है, ये भी आपको याद रखना है। पॉइंट समझ में आया। 2011 की जनगणना दो चरण में संपन्न हुई थी। वो दो चरण कौन कौन से हैं आपको भी ध्यान रखना है। तो सबसे पहले 1 अप्रैल से चला था, 1 अप्रैल 2010 एक अप्रैल, एक अप्रैल 2010 से आपका ये जनगणना चला था और ये ख़त्म कहाँ पे हुआ था? पूरा ख़त्म 28 फरवरी 2011 को ख़त्म हुआ था। 28 फरवरी 2020 भी छः छः महीने पे गैपिंग पे एक ख़त्म हुआ था, याद रखिएगा, ये पॉइंट बना के इम्पोर्टेंट है। और अगर आपसे बात करें 2011 की जनगणना का जो शुभ गण, शुभ गणक है या फिर हाँ शुभांकर है, शुभांकर कौन है, तो याद रखिएगा इसके जो शुभांकर हैं ये प्रगणक शिक्षिका हैं। शुभांकर या मस्कट जिसे कहते हो, प्रंग आपका प्रगणक शिक्षिका है। आप लोग देखे होंगे जनगणना जब रहा होगा, एक अगर डाउनलोड करेंगे गूगल से तो एक लेडी, लेडी जो है ऐसे कॉपी किताब लेके और क्वेश्चन पूछते खड़ी रहेगी। और स्लोगन पूछे इस समय का क्या था, तो इस जनगणना का जो स्लोगन था हमारी जनसंख्या, हमारी जनसंख्या और हमारा भविष्य, ये हमारा क्या था, स्लोगन था, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। आइए और बात कर लेते हैं। अगर पूछ ले प्रथम जनगणना के आयुक्त कौन थे, प्रथम जनगणना आयुक्त कौन थे, प्रथम जनगणना आयुक्त कौन थे, तो ये बताइएगा आप डब्ल्यू सी प्लाउडेन थे, डब्ल्यू सी प्लाउडेन थे। अगर पूछे 2011 के जनगणना आयुक्त कौन है, ये पूछ ले तो आप बताइएगा के चंद्रमौली हैं, के चंद्रमौली थे जनगणना आयुक्त। ये भी आपको क्या करना है, याद रखना है, इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाती है। बात समझ में आया। इस पे अंतिम रिपोर्ट कब आया था जनगणना का, अंतिम रिपोर्ट एकदम व्यवस्थित रिपोर्ट कब आया था, तो ये आया था आपका 7 जनवरी 2014 को जनगणना का व्यवस्थित रिपोर्ट, अंतिम रिपोर्ट आपके सामने पेश किया गया था। इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको याद रखना है। अगर जातिगत जनगणना की बात करें तो जातिगत जो जनगणना है ये 1881 से चल रहा था और 1931 तक तो कंटिन्यूस चला है, अट-, 1931 तक, लेकिन इसके बाद बंद हो गया था। लेकिन फिर दोबारा 2011 में जातिगत जनगणना क्या हुआ है, चालू हुआ है, ये आपको याद रखना है। अगर आपसे पूछे सवाल कितने पूछे गए थे, तो याद रखिएगा जो पहला जनगणना था उसमें आपसे 14 सवाल, नाम क्या है, पिता का नाम करते क्या है, ये सब चीज़ें, और 2011 में आपसे 29 सवाल पूछे गए थे। ये बातें भी आपको क्या करनी है, याद रखना है। अभी हम सिर्फ और सिर्फ इतिहास की चर्चा कर रहे हैं। आगे हम बात करें अगर हम पॉइंट की ओर, 2022 की जनगणना के बारे में थोड़ा जान जाए, यहीं पे का पता वहीं से क्वेश्चन आ जाए। 2022 की जो जनगणना होने वाली है, 21 की 22 में रिपोर्ट आएगा, ये आपकी कौन सी जनगणना होगी, 16वीं जनगणना होगी, ये बातें भी आपको याद रखना है। इसके आपके वो कौन है, जनगणना आयुक्त कौन है, तो विवेक जोशी साहब जनगणना आयुक्त हैं। और इसमें आपसे कितने प्रश्न पूछे जाएंगे, 31 प्रश्न आपसे दाग दिया जाएगा हो। और ये पहला डिजिटल जनगणना है, कैसा है, डिजिटल जनगणना है पहला। ये लाइन भी आपको क्या करेगा, याद रखेगा। बात समझ में आया। अब हम 2011 पे आ जाते हैं। कहाँ आ जाते हैं, 2011 जनगणना पे आ जाते हैं। यही हमारे सिलेबस में है, यही हमें डीप में पढ़ना है। बात समझ में आ गया, आवा पढ़ जाए।
तो अगर 2011 में भारत की जनगणना पूछे, भारत की जन, जन, जनसंख्या कितनी है, तो एक सौ इक्कीस दशमलव एक सौ इक्कीस, सॉरी, एक सौ इक्कीस करोड़ लगभग है, तो एक सौ इक्कीस जीरो बारह दस दशमलव एक मिलियन ये आप हम कह सकते हैं। इतना मिलियन जनसंख्या क्या है भारत की है, बारह सौ दस दशमलव एक मिलियन जनसंख्या। और एक पॉइंट याद रखिएगा, एक अगर हम अमेरिका को जोड़ दें, अमेरिका की जनसंख्या, इंडोनेशिया की जनसंख्या और एक देश ब्राजील की जनसंख्या और पाकिस्तान की जनसंख्या, बांग्लादेश की जनसंख्या और जापान की जनसंख्या, इन सभी देशों को अगर हम छह देश की जनसंख्या को जोड़ेंगे तब जाके भारत की जनसंख्या के क्या होगा, बराबर होगा। एग्जाम में पूछा जाता है। इन छहों की जनसंख्या बारह चौदह दशमलव तीन मिलियन है और भारत की जनसंख्या आपके सामने दिख रही होगी बारह चौदह दशमलव तीन मिलियन, बारह दस दशमलव तीन एक मिलियन है। बात समझ में आया? आइए और आगे बात करते हैं। 2011 की जनगणना में कितने राज्य की जनगणना की गई थी? 35 राज्य की, 640 जिला की, 640 जिला की जनगणना की गई थी। 5900 कितना है, हाँ दिमाग में आ जा, आ जा, आ जा, पाँच हज़ार नौ सौ चौबीस ते क्या तहसील का, हाँ, और का हो 7935 नगर का, नगर पंचायत जैसन, और एक पॉइंट और साठ चौंसठ छः लाख चालीस हज़ार आठ सौ सड़सठ, छः लाख चालीस हज़ार आठ सौ सड़सठ गांव के, गौवा पूछ ले, कब कब वीडियो में पूछ ले रहा, छः लाख चालीस हज़ार आठ सौ सड़सठ गाँव के का के रहा जनगणना किया गया था। ये बातें आपको क्या करनी है, याद रखनी है। अगर आपसे पूछे सर्वाधिक, सर्वाधिक जनसंख्या कहाँ पे है, सर्वाधिक जनसंख्या किस राज्य में है, अब सर्वाधिक जनसंख्या पे आ जाते हैं। जनसंख्या पे आए, आते हैं सबसे पहले। जनसंख्या में पूछे सर्वाधिक जनसंख्या कहाँ है, सर्वाधिक जनसंख्या कहाँ है और न्यूनतम जनसंख्या कहाँ है। हम ये दो चीज़ों पे चर्चा करेंगे। बात समझ में आया? सर्वाधिक में हम दो पॉइंट पढ़ेंगे, एक राज्य पढ़ेंगे और एक केंद्र शासित पढ़ेंगे। न्यूनतम में भी हम राज्य पढ़ेंगे और हम इसमें भी केंद्र शासित पढ़ेंगे। आइए, तो सबसे ज़्यादा राज्य में कहाँ जनसंख्या है, तो उत्तर प्रदेश में 20 करोड़ लगभग क्या है जनसंख्या। उस समय उन्नीस दशमलव समथिंग थी, 20 राउंड फिगर मान लेते हैं। दूसरे पे महाराष्ट्र है, ये कितना है, 11 करोड़ जनसंख्या है। तीसरे पे बात करें बिहार का है, बिहार की जनसंख्या 10 करोड़ है। और एक बात करें वेस्ट बंगाल की, तो वेस्ट बंगाल की 9 करोड़ है। ये आपको याद रखना है। आइए केंद्र की बात, सब केंद्र में सबसे ज़्यादा कहाँ पे है, दिल्ली में है। सबसे ज़्यादा दिल्ली का केंद्र शासित में है, केंद्र शासित प्रदेश में। दूसरे पे है पुदुचेरी। और आगे जानने की जरूरत नहीं है। राज्य में आपसे पूछ ले न्यूनतम, आपसे न्यूनतम राज्य में पूछ ले तो याद रखिएगा सिक्किम।
सिक्किम में इकसठ हज़ार पाँच सौ सत्तावन जनसंख्या ही है। दूसरे पे मिजोरम है। ये बातें आपको याद रखना। केंद्र शासित में सबसे कम कहाँ है? लक्षद्वीप में। लक्षद्वीप में महज चौंसठ हज़ार चार सौ तिहत्तर ही लोग रहते हैं। लक्षद्वीप के बाद दमन द्वीप बात कर लेते हैं। दमन, बस इतना आप दो दो करके पढ़ लीजिए, पेट में इतना काफ़ी है और अग्निवीर में भी इतना काफ़ी है। बात समझ में आया? आइए और आगे बढ़ते हैं, और आगे बढ़ते हैं। तो ये जनसंख्या के बारे में हमने राज्य वाइज पढ़ लिया। आइए और बात करते हैं ग्रामीण जनसंख्या। ग्रामीण जनसंख्या के बारे में पढ़ लेते हैं। ग्रामीण जनसंख्या की बात करें तो ग्रामीण जो जनसंख्या है, आइए इसको भी हम उसी हिसाब से पढ़ेंगे। तो जनसंख्या हिसाब से पढ़ें एक बार हम, एक बार जनसंख्या के हिसाब से पढ़ें और एक बार हम पढ़ेंगे प्रतिशत के हिसाब से। प्रतिशत के हिसाब से भी हम लगे हाथ निपटा लेते हैं। तो आइए बात करें, जी हाँ, तो जनसंख्या की बात करें तो मैक्सिमम जनसंख्या कहाँ पे है और आपसे बात करें मिनिमम ग्रामीण जनसंख्या कहाँ पे है। आइए बात कर लेते हैं। तो सबसे ज़्यादा मैक्सिमम जनसंख्या ग्रामीण में कहाँ रहती है? यूपी में। दूसरे पे कहाँ रहती है? ये बिहार में। हाँ, और मिनिमम सबसे कम कहाँ रहती है ग्रामीण में? सिक्किम में रहती है। और बात करें और कहाँ सबसे कम रहती है दूसरे नंबर पे? मिजोरम में। इतना आपको ध्यान देना है। बात क्लियर हो गया। परसेंटेज की बात करें तो परसेंटेज को भी हम दो हिसाब से पढ़ेंगे, मैक्सिमम और मिनिमम। कहाँ पे प्रतिशत जनसंख्या ग्रामीण में ज़्यादा है, कम जनसंख्या लेकिन परसेंटेज ज़्यादा है। जैसे यहाँ पे दस करोड़ लोग रहते हैं, परसेंटेज आ जाता है साठ परसेंट, लेकिन यहाँ पाँच करोड़ रहते हैं लेकिन परसेंटेज आ रहा है अस्सी अस्सी परसेंट, तो इसलिए परसेंटेज भी देखा जाता है। सबसे ज़्यादा ग्रामीण, सबसे ज़्यादा परसेंटेज का जनसंख्या क्या रहती है हिमाचल प्रदेश में, दूसरे पे रहती है कहाँ पे? बिहार में। और सबसे कम परसेंटेज में कहाँ रहती है? गोवा में, और गोवा वाले बीच पे याद है मिजोरम में। ये आप दो दो करके पढ़िए, ज़्यादा कुछ और नहीं पढ़ना है। अगर ऐसे हम नगरीय पढ़ब, नगरीय, नगरीय को भी हम एक जनसंख्या के हिसाब से पढ़ेंगे, नगरीय जनसंख्या को एक जनसंख्या के हिसाब से पढ़ेंगे और एक पढ़ेंगे हम प्रतिशत के हिसाब से। अगर बात करें तो सबसे ज़्यादा मैक्सिमम कहाँ पे है जनसंख्या, तो नगर में, तो सबसे ज़्यादा नगर कहाँ पे है भैया? महाराष्ट्र में, और दूसरे पे यूपी में। मिनिमम सबसे कहाँ है? सिक्किम में। सिक्किम में जनसंख्या के हिसाब से, और दूसरे नंबर पे कौन है? अरुणाचल प्रदेश है, आपको याद रखना है। परसेंटेज की बात करें मैक्सिमम कहाँ पे है, तो मैक्सिमम है गोवा में, और दूसरे पे पूछ ले तो कहाँ पे है? मिजोरम में है। हिमा अगर आपसे मिनिमम पूछ ले तो आपको पहला तो हर हालत में याद रखना है, हर हालत में याद रखना हिमाचल और ये बिहार में, ये पॉइंट आपको क्या करना है, याद रखना है। आइए और आगे बढ़ते हैं। और आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले हम थोड़ा सा इनकी तुलनात्मक जानकारी हम ले लेते हैं। तुलनात्मक आगे पढ़ लेंगे, आगे देख लेते हैं, अभी परेशान होने की ज़रूरत आपको नहीं है। अगर पूछे, अगर आपसे ये पूछ ले सर्वाधिक शहरी जनसंख्या परसेंटेज के हिसाब से पूछ ले, हाँ देख लेते हैं, पढ़ ही लेते हैं क्या करना है। सर्वाधिक, सर्वाधिक अगर आपसे पूछे सर्वाधिक शहरी, सर्वाधिक शहरी जनसंख्या, वो भी कहाँ? केंद्र शासित। ये जितना पढ़ला है राज्य पढ़ला है भैया, सर्वाधिक केंद्र शासित में पूछ ले जनसंख्या, शहरी जनसंख्या पूछे सर्वाधिक को मारो गोली, सर्व शहरी जनसंख्या केंद्र शासित में पूछ ले तो यहाँ पे हम बात करेंगे, एक तरफ बात करेंगे जनसंख्या की, वो भी जनसंख्या के हिसाब से, और बात करेंगे हम परसेंटेज के हिसाब से। दो हिसाब से जैसे ऊपर पढ़ ली वैसे ही हूँ, और एक पे पढ़ेंगे मैक्सिमम और एक में पढ़ेंगे मिनिमम। तो मैक्सिमम शहर में जनसंख्या केंद्र शासित में कहाँ रहती है? केंद्र शासित में सबसे ज़्यादा भाई जनसंख्या रहती है दिल्ली में, और दूसरे पे चंडीगढ़ में रहती है। बात समझ में आया? चंडीगढ़ में भी अच्छा मौसम रहता है और यहाँ रोजी रोटी का सवाल है। मिनिमम बात करें तो सबसे कम कहाँ रहती है? लक्षद्वीप में। परसेंटेज के बारे में पूछे तो परसेंटेज में भी दिल्ली नंबर एक पर है केंद्र शासित में, और यहाँ पे क्या है? अंडमान निकोबार द्वीप समूह है। आपको ये बातें क्या करनी है, याद रखनी है। आइए आगे बात कर लेते हैं कुछ और पॉइंटों की। जैसे अगर आपसे पूछे दशकीय वृद्धि दर, आवा दशकीय वृद्धि दर निपटाए दिए ही, दशकीय वृद्धि दर हो, दशकीय वृद्धि दर का मतलब होला 10 साल में कितना जनसंख्या बढ़ती है, ठीक बा। आवा माने 2001 से 2010 में कितना बढ़ल बा। तो अगर आपसे पूछे दशकीय वृद्धि दर कितनी भारत की है, 17.7%। दिमाग में बैठाई लिया 17.7% दस की वृद्धि दर है। अगर वार्षिक पूछे 10 साल में इतना बढ़, तो वार्षिक वृद्धि दर कितनी है, ये याद रखिए। अभी ग्रुप डी एम आइल है 1.64% है। इंपॉर्टेंट लाइन याद रखिएगा। पूछे सबसे ज्यादा सर्वाधिक, सर्वाधिक दस की वृद्धि दर कब किस साल रही है, तो उन्नीस सौ, उन्नीस सौ, हाँ, इकसठ से इकहत्तर के बीचवा में सबसे ज़्यादा दस की वृद्धि रहल बा। कितना रहल बा, तो लगभग 25, हाँ 25 राउंड फिगर रहा, लेकिन हाँ इतना श्योरिटी है रहा, देख लिया 24.80% क्या था सर्वाधिक दस की वृद्धि दर था। ये बातें भी आपको क्या करना है, याद रखना है। और एक पॉइंट याद रखिएगा, आगे बताते हैं, बताते हैं, बताते हैं, दस की वृद्धि हम बताई दी। देखा एक पॉइंट आपको ये ध्यान रखना है, 1911 से 1921 के मध्य में भारत की जनसंख्या दर बढ़ी नहीं थी, घट गई थी। कितना? माइनस जीरो दशमलव तीन एक परसेंट घटी थी, एक घटी थी, इसलिए इसे क्या कहा जाता है, महान विभाजन वर्ष कहा, महान विभाजक वर्ष कहा जाता है। पूछ ले तो बताई दिया, समझ में आई गए हो। और आगे बात करें, माने 21 वाला रिपोर्ट आया था, अगर पूछे कौन से वर्ष का रिपोर्ट था, 1921 का था। अगर वर्ष 10 साल पूछे तो 1911 से 1921 हो गया। अगर पूछे सर्वाधिक के मामले में, सर्वाधिक के मामले में राज्यों में आ जाते हैं तो सर्वाधिक 10 की वृद्धि दर कहाँ पे रही है, सर्वाधिक 10 की वृद्धि दर कहाँ पे रही है ये आपसे पूछे तो सर्वाधिक में पूछे, हम आपसे दोनों बातें करेंगे, राज्य का भी यहीं लगे हाथ निपटाए दे और यहीं लगे हाथ केंद्रों को निपटाए दे। तो राज्य में सबसे ज़्यादा 10 की वृद्धि दर कहाँ पे हुई है, मेघालय में।
मेघालय में सबसे ज़्यादा हुई है, कितना परसेंट हो? 27.9%, ये याद रखिए। दूसरे नंबर मेघालय के बाद क्या होला, ए एम ए, एम ए पर डाली ना, हाँ, अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश में क्या दूसरे नंबर पे था। बात समझ। तीसरे पे अगर पूछ ले मान ला बिहार बताई दिया। केंद्र में, केंद्र में सबसे ज़्यादा के करबा? दादर नगर हवेली के, दादर नगर हवेली के सबसे ज़्यादा बा कितना? लगभग छप्पन परसेंट बा, लेकिन एग्जैक्ट बोले तो पचपन दशमलव नौ परसेंट हम कह सकते हैं। ये केंद्र में है सर्वाधिक। न्यूनतम बात करने लगे हाथ यहीं पे, न्यूनतम राज्य में और केंद्र शासित में, तो राज्य में सबसे बेस्ट क्वेश्चन एग्जाम में यहाँ से आता है। नागालैंड में सबसे कम है, निगेटिव में था माइनस जीरो दशमलव छः परसेंट, इंपॉर्टेंट पॉइंट, सबसे कम यही है। दूसरे पे पूछ ले तो केरल बता दीजिएगा। ल-, अगर केंद्र, केंद्र शासित में पूछ ले तो कहिए भैया लक्षद्वीप, लक्षद्वीप है और ये कितना है? छः दशमलव तीन परसेंट था। बात समझ में आया, लक्षद्वीप में छः दशमलव तीन परसेंट था। ये बातें आपको क्या करनी है, याद रखनी है। आवा आगे बढ़ जाए और बात करते हैं लिंगानुपात की। लगे हाथ सब खत्म करेंगे, कोई भी एग्जाम दे लो, एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा, गारंटेड है। लिंगानुपात की बात करते हैं। लिंगानुपात की बात करें तो भारत की लिंगानुपात वर्तमान में कितना है? नौ सौ तिरालीस है। अगर यही में शहर के पूछ ले, शहर का लिंगानुपात कितना बा, शहर में कितना, ए, लिंगानुपात का मतलब का होला एक हज़ार लड़का के पीछे कै लड़की बाटिन। बात समझ में आइल, एक हज़ार लड़का के पीछे कै लड़की बाटिन। तो शहर में नौ सौ उनतीस बा और ग्रामीण में कितना बा हो, ग्रामीण में कितना बा लिंगानुपात नौ सौ सैंतालीस। आज भी ग्रामीण में लिंगानुपात ज़्यादा है। शहर वाले होशियार है, कहने लेकिन आए चाहिए भाई, और शहर वाले होशियार लेके मना ही हो। सर्वाधिक पूछे कहाँ पे है, सर्वाधिक पूछे तो वही दो हिसाब से राज्य में और केंद्र में। तो राज्य में कौन सा आगे है? केरल, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है। केरल में कितनी है? एक हज़ार चौरासी। और तमिलनाडु में कितनी है? नौ सौ छा आपका हाँ नौ सौ छियानवे है तमिलनाडु में हो गया। और एक और आंध्र प्रदेश का भी देख, देख लीजिएगा, नौ सौ तिरानवे ही है। केंद्र शासित में सबसे ज़्यादा पुदुचेरी का, पुदुचेरी का एक हज़ार सत्ताईस है, बात याद रखिएगा। न्यूनतम पूछ ले किसका है, न्यूनतम पूछ ले किसका है हो, तो न्यूनतम में हरियाणा का है, राज्य में हरियाणा का है। हरियाणा का कितना है? आठ सौ उन्यासी है, केवल आठ सौ उन्यासी। जम्मू कश्मीर का आठ सौ नवासी है, ठीक है। अगर पूछे केंद्र शासित में किसका, दमन दीव का, दमन दीव का कितना है? केवल छः सौ अट्ठारह। बात समझ में आ गया। ये हमारा लिंगानुपात की बातें आपको हमने बताई। अगर आपसे पूछ ले जीरो से छः साल, जीरो से छः वर्ष का लिंगानुपात, जीरो से छः वर्ष का लिंगानुपात, जीरो से छः वर्ष का अगर जनसंख्या पूछे सबसे ज़्यादा कहाँ पे है, तो उत्तर प्रदेश में जीरो से छः साल का जनसंख्या सबसे ज़्यादा है, सबसे ज़्यादा है। बात समझ में आया। जीरो से छः वर्ष का लिंगानुपात हमें पढ़ना है, आवा पढ़ ले। तो जीरो से छः वर्ष का लिंगानुपात शहर में कितना बा, यो पूछ लेला। शहर के लोग में कितना बा, तो शहर में नौ सौ पाँच है, गांव में कितना बा, तो गांव में हमरे 923 बा। बात समझ में आए, 923 लिंगानुपात बा। अगर आपसे पूछे वही जनसंख्या आपके सर्वाधिक किस राज्य में सर्वाधिक लिंगानुपात है, तो याद रखिएगा सर्वाधिक लिंगानुपात किस राज्य में है, तो ये है आपका क्या नाम है, क्या नाम है, क्या नाम है, अरे अरे नाम है अरुणाचल। हाँ देखा दिमकवा इतना कुली पढ़ले के बाद दिमकवा उतर चला थोड़ा सा। 900 कितने हैं, 48 हैं, दिमाग में बैठा लिया। 900 आपका कि सॉरी अरुणाचल प्रदेश है कितना है भैया, 972 है। अरुणाचल प्रदेश में 972 है। अगर सबसे कम पूछ ले, सबसे कम लिंगानुपात पूछ ले किस राज्य में है, केंद्र शासित छोड़ दा, सबसे कम लिंगानुपात पूछे कहाँ बा, तो जहाँ पे मनईन वाला बा वहीं हरियाणा में ही। हरियाणा में जीरो छः कितना बा, 834 बा। बस इतना आपको पढ़ना, एक एक पढ़ा पेट खातिन अग्निवीर खातिन एक एक पढ़ना काफी बा। बात समझ में आया। आइए जनसंख्या घनत्व देख लेते हैं। जनसंख्या घनत्व क्या है, जनसंख्या घनत्व का है हो वो देखला। जनसंख्या घनत्व का मतलब होला कि एक वर्ग किलोमीटर माने एक किलोमीटर लंबा एक किलोमीटर चौड़ा के क्षेत्र में जितना मनई रहत हैं वही का क्या जनसंख्या घनत्व। प्रति वर्ग किलोमीटर में रहने वाली जनसंख्या जनसंख्या घनत्व कहलाती है। वर्तमान में भारत की जनसंख्या घनत्व कितना है, 382 है, 382 है। ये पॉइंट आपको याद रखना है। अगर पूछे सर्वाधिक कहाँ है, सर्वाधिक कहाँ है, सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व कहाँ है, तो सर्वाधिक में दो, एक राज्य पढ़ेंगे और एक क्या पढ़ेंगे हम, केंद्र पढ़ेंगे। सर्वाधिक में दो पढ़ेंगे, राज्य पढ़ेंगे और केंद्र पढ़ेंगे। तो सबसे ज़्यादा कहाँ है मनई, कहाँ रहना, बिहार में। केंद्र में पूछे तो दिल्ली में सबसे ज़्यादा रहते हैं। दिल्ली में कितना, एक वर्ग किलोमीटर में है 11,320, बहुत ज़्यादा। बिहार में कितने हैं, 1106 है मात्र। ठीक है, अगर पूछे दूसरे नंबर पे वेस्ट बंगाल है और तीसरे पे क्या है, केरल है। यहाँ दूसरे पे पूछे तो बताइएगा भैया चंडीगढ़ है। चंडीगढ़ अच्छा एरिया भाई, लोग यहाँ रहते हैं, शादी उदी करके यहीं बस जाते हैं। न्यूनतम में पूछ ले, न्यूनतम में पूछ ले, इसको भी दो कैटेगरी में। राज्य में कौन सा, अरुणाचल। अरुणाचल भैया याद रखिएगा महज सत्रह, सत्रह वर्ग किलोमीटर, एक वर्ग किलोमीटर चल जावा तो 17 आदमी मिली है, ओकरे अलावा ना मिली है उन्हें। यहाँ न्यूनतम पूछ ले तो अंडमान केंद्र शासित में बता दीजिए कितना है भैया, 46 है। क्लियर हो गया। अब आगे बढ़ लीजिए। साक्षरता दर लगे हाथ निपटाई दी, साक्षरता दर लगे हाथ निपटाए दे। तो याद रखिएगा सर्वाधिक साक्षरता का अंतर पूछे, सर्वाधिक साक्षरता का अंतर पुरुष महिला में कितना बा, तो याद रखिएगा वो राज्य कौन सा है, अरुणाचल प्रदेश है। ये लाइन आपके लिए इंपॉर्टेंट बन जाएगी, अभी ग्रुप डी में आया था। और सुना, साक्षरता दर भारत का कितना बा, 73% भारत की क्या है, साक्षरता दर है। सर्वाधिक पूछे, वही फिर कहानी हम पढ़ेंगे। सर्वाधिक कौन सा है, राज्य में और केंद्र में। राज्य में कौन आगे है और केंद्र में सर्वाधिक कहाँ पे है। राज्य में सर्वाधिक साक्षरता कहाँ पे है, केरल में है। केरल में 94% लोग क्या हैं, साक्षर हैं। दूसरे पे मिजोरम है, मिजोरम में कितने परसेंट लोग साक्षर हैं, 91.3%। केंद्र शासित में सबसे ज़्यादा साक्षर कहाँ पे है, लक्षद्वीप में साक्षर हैं इक्यानवे दशमलव दशमलव ए, हाँ आठ परसेंट, ठीक बा। न्यूनतम पूछे कहाँ है हो, न्यूनतम पूछे कहाँ पे है, तो ये भी आपको क्या करना है, याद रखना है। न्यूनतम सबसे कम साक्षरता कहाँ है, बिहार में, कितना बा, इकसठ दशमलव आठ परसेंट यहाँ साक्षर बाटे। दूसरे पे अरुणाचल प्रदेश है, और यहाँ सबसे कम क्या है, याद रखिएगा, सबसे कम पॉइंट बना के यहाँ क्या नाम, दादरा, दादर नगर हवेली में सबसे कम है छिहत्तर दशमलव दो परसेंट। ये आपका क्या है, आपके केंद्र शासित में। बात समझ में आया। आइए और आगे बात करते हैं पुरुष साक्षरता महिला साक्षरता की लगे हाथ। अगर पुरुष देखो याद रखिएगा, पुरुष वाला में भी सर्वाधिक यही है, पुरुष में सर्वाधिक पूछे कौन है, यही है। महिला में सर्वा न्यूनतम कौन है, यही है। सब कुछ यही है, सब कुछ यही है, पुरुष महिला दोनों ही एक ही डाटा है। अब हम बात करेंगे एससी जनसंख्या की। एससी माने अनुसूचित, अनुसूचित, अनुसूचित जाति की जनसंख्या की। अनुसूचित जाति की बात करें तो अनुसूचित जाति भारत की जनसंख्या का सोलह दशमलव छः परसेंट लोग हैं, सोलह दशमलव छः परसेंट लोग हैं अनुसूचित ज-, अनुसूचित जाति। तीन राज्य ऐसा बा जैसे नागालैंड, नागालैंड, अंडमान निकोबार द्वीप समूह और एक और लक्षद्वीप, ये तीन राज्य में एससी नहीं पाए जाते। No SC, no SC, SC नहीं पाए जाते। ये तीन राज्य आपके याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है। अगर पूछे सर्वाधिक जनसंख्या एससी की कहाँ है, सर्वाधिक जनसंख्या एससी की कहाँ है, सर्वाधिक जनसंख्या एससी की कहाँ है, तो याद रखिएगा जनसंख्या के हिसाब से पूछे, जनसंख्या के हिसाब से पूछे और प्रतिशत के हिसाब से पूछे, दोनों अलग-अलग है। यूपी में जनसंख्या के हिसाब से ज़्यादा है और पंजाब में प्रतिशत के हिसाब से क्या है, ज़्यादा है। और पूछे केंद्र शासित में कहाँ ज़्यादा बात है सबसे ज़्यादा, तो याद रखिएगा मिजोरम में, मिजोरम में सबसे ज़्यादा है, ये पॉइंट याद रखिएगा। केंद्र शासित चाहे जनसंख्या के मामले में पूछे केंद्र शासित में, चाहे परसेंटेज के मामले में, दोनों ज़्यादा है। बात क्लियर हो गया। अगर आपसे इनका लिंगानुपात पूछ ले, लिंगानुपात पूछ ले एससी का, एससी का लिंगानुपात पूछ ले, तो एससी का लिंगानुपात याद रखिएगा 945 है। सर्वाधिक राज्य में कौन आगे है, तो याद रखिएगा राज्यों में कौन आगे है, केरल आगे है, राज्य में केरल आगे है, ये सर्वाधिक है लिंगानुपात। न्यूनतम लिंगानुपात पूछे कहाँ पे है, न्यूनतम लिंगानुपात एससी का कहाँ है, मिजोरम में है। डेटा कितना है, उतना ज़्यादा डेटा है वैसे आप हालत ख़राब हो जाएगी, मेन मेन चीज़ें आप पढ़ लीजिएगा। बात समझ में आया। आइए बात करते हैं सीधे हम एसटी की, अनुसूचित जनजाति की। अनुसूचित जनजाति कितने परसेंट है, आठ दशमलव छः परसेंट, आठ दशमलव छः परसेंट डेटा जरूरी है। सबसे ज़्यादा एसटी कहाँ है, मैक्सिमम कहाँ पे है, एमपी में सबसे ज़्यादा एसटी है, दूसरे पे महाराष्ट्र में एसटी है, याद रखिएगा। केंद्र शासित में पूछ ले तो जरूरी नहीं है आपको ये ब-, बताना, क्योंकि पुदुचेरी, दिल्ली, चंडीगढ़ ये सब में है ही नहीं है। अगर परसेंटेज में मैक्सिमम कहाँ है, प्रतिशत में मैक्सिमम कहाँ है, प्रतिशत में ये आपका तो जनसंख्या के हिसाब से मैक्सिमम बताए हैं, परसेंटेज के हिसाब से मैक्सिमम पूछ ले तो बता दीजिएगा लक्षद्वीप में है, याद रखिएगा परसेंटेज में। एक कुछ राज्य ऐसे हैं जहां एससी नहीं है, तो पुदुचेरी, पुदुचेरी, दिल्ली हुई गया, चंडीगढ़ हो गया और हरियाणा हो गया और पंजाब हो गया। ये राज्य ऐसे हैं जहां पे no ST, no ST, important point आपके दिमाग में होनी चाहिए। इनका लिंगानुपात पूछ ले, इनका लिंगानुपात पूछ ले तो घबराना नहीं। लिंगानुपात कितना है? 990 है, 990 है। सर्वाधिक कहाँ है, मैक्सिमम कहाँ है? गोवा में है इनका लिंगानुपात। गोवा में कितना है? 1046 है। मिनिमम इनका लिंगानुपात कहाँ है? जम्मू कश्मीर में 924 है। ये आपको क्या करनी है, याद रखनी है। अब हम बात करेंगे कुछ धार्मिक जन, धार्मिक गणना की। सलम आबादी पढ़ ले, यही सलम आबादी तनी बार जगह बा तो यहीं देख ला। सलम आबादी कहाँ है सबसे ज़्यादा? तो सलम आबादी सबसे ज़्यादा कहाँ है? झुग्गी झोपड़ी में रहने वाले महाराष्ट्र, और दूसरे पे कौन है? यूपी है। बात क्लियर हो गया। आइए और निपटा देते हैं धार्मिक जनगणना। धार्मिक, धार्मिक जनगणना निपटा देते हैं, जनगणना निपटा लेते हैं। तो एक ही ट्रिक बताई देते ही हम, देखा हम हो गया, थोड़ा दूर दूर लिखी, हम हो गया और इसी बाजू में है, हम इसी बाजू में हैं, हम इसी बाजू में हैं। अब सुना, हम इसी बाजू में हैं। हम जो है ह से हो जाए हिंदू, है से हो जाए हिंदू, मैं से हो जाए मुस्लिम, ई से हो जाए ईसाई, ईसाई, सी से हो जाए सिख, बा से हो जाए बौद्ध, जू से हो जाए जैन, और ई दोनों में हो जाए हैं अन्य, जौन कोनो धर्म नहीं माना जाते हैं। बात समझ में आया? आवा निपटावल जाए। हिंदू की बात करें तो हिंदू जनसंख्या कितनी है, कितनी परसेंट है, कितनी परसेंट हिंदू जनसंख्या है? उन्यासी दशमलव आठ शून्य परसेंट हिंदू है। मुस्लिम कितने परसेंट है टोटल का? चौदह दशमलव दो तीन परसेंट ये, ये है। ईसाई कितने परसेंट है? दो दशमलव तीन शून्य परसेंट है। सिख कितने परसेंट है पूछ ले, एक दशमलव सात दो परसेंट है। बौद्ध कितने परसेंट है पूछ ले, तो बौद्ध जो है जीरो दशमलव सात शून्य परसेंट है। जैन कितने परसेंट है तो याद रखिएगा जीरो दशमलव तीन सात परसेंट जैन है। अन्य में बात करें, अन्य में दो होते, अभी अन्य का चर्चा किनारे कही थे, बात समझ में आई। अब सुना, इ-, इसमें बात करें कि इसमें कितने करोड़ जनसंख्या रहती है, सत्रह करोड़ जनसंख्या, सत्रह करोड़, सत्रह करोड़ बाईस लाख लोग क्या हैं, मुस्लिम भारत में अभी वर्तमान में हैं। और बात करें ईसाई की जनसंख्या कितनी है, तो ईसाई की जनसंख्या याद रखिएगा दो करोड़ अठहत्तर लाख जनसंख्या ईसाई की है। और बात करें सिख की जनसंख्या कितनी है, दो करोड़ आठ लाख जनसंख्या किसकी है, सिख की है।
और बात करें इसकी जनसंख्या बौद्ध की, तो बौद्ध की जनसंख्या कितनी है? जीरो दशमलव आठ चार लाख जन, करोड़ जनसंख्या है इनकी। और इनकी बात करें तो जीरो दशमलव चार पाँच करोड़ जनसंख्या है अपने इनकी भाई साहब की। बात समझ में आया? तो याद रखिएगा ये पॉइंट आपके सामने है। इसी हिसाब से बढ़ती हुई जन, इसी हिसाब से घटती हुई क्या है जनसंख्या है। ये बातें भी आपको क्या करना है याद रखना। सबसे ज़्यादा हिंदू कहाँ है? सर्वाधिक हिंदू पूछ ले तो याद रखिएगा हिमाचल प्रदेश में सबसे ज़्यादा हिंदू है। सबसे ज़्यादा मुस्लिम कहाँ है? लक्षद्वीप में सबसे ज़्यादा क्या है मुस्लिम है। सबसे ज़्यादा ईसाई कहाँ है पूछ ले तो इस, इस सबसे ज़्यादा ईसाई कहाँ है? मिजोरम में सबसे ज़्यादा ईसाई हैं। और पूछे सिख तो जनता है आप पंजाब में सिख सबसे ज़्यादा है। और आपसे बौद्ध सबसे ज़्यादा कहाँ पे है तो बौद्ध पूछ ले आपसे सबसे ज़्यादा कहाँ है तो ये है आपके सिक्किम में सबसे ज़्यादा बौद्ध हैं। जैन सबसे ज़्यादा कहाँ है पूछ ले, महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा क्या है जैन है। ये भी आपको क्या करनी है याद रखना है। बात समझ में आ गया। मुस्लिम का लिंगानुपात पूछ ले नौ सौ इक्यावन बता दीजिएगा। इनका ईसाई का लिंगानुपात एक हज़ार तेईस, मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है। सबसे ज़्यादा लिंगानुपात किसका है? मुस्लिम आपके किसका है? ईसाई का है। ये पॉइंट आपको याद रखना है। बात समझ में आ गया। अगर आपसे सिख का पूछ ले तो नौ सौ पैंसठ बता दीजिएगा, नौ सौ पैंसठ है। और आपसे इनका पूछ लीजिएगा तो नौ सौ आपका चौवन बता दीजिएगा। जो मेन मेन पूछे गए हम उन्हीं की चर्चा आपको हम कर देते हैं। बात समझ में आया। आइए और कुछ निपटा देते हैं। सर्वाधिक हिंदू भी पढ़ लिए। और हाँ, जो अन्य वाला दो पॉइंट आपके सामने था, अन्य वाला देखिएगा उधर है ना, में अन्न है। अन्न में दो कैटेगरी का आते हैं। एक लोग ऐसे होते हैं जो किसी धर्म को नहीं मानते, दूसरे लोग ऐसे होते हैं जो अपना धर्म बताए ही नहीं। तो इनकी जनसंख्या कितनी पूछ ले, जीरो दशमलव छः छः परसेंट लोग ऐसे हैं जो अपने किसी धर्म को नहीं मानते, नो धर्म, नो धर्म, कोई धर्म नहीं मानते। और क्या जिसमें दो परसेंट ऐसे हैं जो अपना धर्म नहीं बताए, तो ये कितने करोड़ लोग हैं? सात दस जीरो दशमलव सात नौ करोड़ लोग ऐसे हैं जो अपने धर्म को नहीं बताए। और ये लोग कहे हम कोई धर्म मन बनाए करती, ये इतने करोड़ लोग क्या हैं भारत में ऐसे लोग हैं। बात समझ में आया? वीडियो पसंद आए शेयर लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू, धन्यवाद दोस्तों।